महाराष्ट्र के वाशिम जिले में कुछ किसानों ने सोयाबीन के दानों से गणेश जी की मूर्ति बनाई। जिले के कामर गांव के जय भवानी जय शिवाजी सार्वजनिक गणेश मंडल ने गणेश जी की जो मूर्ति स्थापना की है, वह किसी थर्माकोल या पीओपी से नहीं, बल्कि सोयाबीन के दानों से बनाई है। इस मूर्ति को बनाने में सात किलो सोयाबीन के दाने लगे और सोलह दिन में यह मूर्ति तैयार की गई। विशेष बात यह है कि इस मंडल के सदस्य के रूप में किसान और किसान पुत्र शामिल हैं। सात किसानों ने अपने घर से एक एक किलो सोयाबीन जमा किया और यह मूर्ति बनाई। अगर खर्चे की बात करें तो चार सौ रुपये का सोयाबीन, सौ रुपये का फेविकोल और कुछ चिल्लर सामान यानी एक हज़ार रुपये के लगभग खर्च आने की बात मंडल के सदस्य ने बताई है। इस इको फ्रेंडली मूर्ति का वजन 30 से 35 किलो होने की बात भी मंडल के पदाधिकारियों ने बताई है। महज एक हज़ार रुपये में बनाई गई यह मूर्ति काफ़ी आकर्षक भी लग रही है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।